नमस्कार बच्चों, कक्षा दस के अध्याय संख्या छः को अपने पढ़ रहे थे, जिसमें हमने विभिन्न विषयों के ऊपर डिस्कस किया था। अभी हमारा जो विषय चल रहा था वह था राष्ट्रपति, कार्यपालिका के अंगों के बारे में या कार्यपालिका के बारे में अपने पढ़ रहे थे, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति राष्ट्रपति के बारे में हमने पढ़ना शुरू किया था। तो देखिए, राष्ट्रपति जो है उसके चुनाव की पद्धति के बारे में हमने जाना कि किस प्रकार से अप्रत्यक्ष विधि के द्वारा, एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा राष्ट्रपति को चुना जाता है, भारतीय राष्ट्रपति को। अनुच्छेद बावन के अनुसार भारत में क्या है, एक ही राष्ट्रपति हो सकता है, ठीक है। तो उस हिसाब से हमने ये सारी चीज़ें जानी। अभी क्या है, राष्ट्रपति को चुनने के बारे में हमने पढ़ा था। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है महाभियोग। महाभियोग एक प्रकार का प्रस्ताव होता है जो सदन में पेश किया जाता है। किस लिए पेश किया जाता है? राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए। राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए महाभियोग प्रस्ताव सदन में पेश किया जाता है। संसद के दोनों सदनों में क्या है, इसकी को प्रस्तावित किया जाता है। तो इसके बारे में पढ़ते हैं, क्या इसका सिस्टम रहता है, क्या प्रोसीजर रहता है। तो देखिए, जो महाभियोग है एक हिसाब से तो क्या है, राष्ट्रपति का कार्यकाल जो होता है, कार्यकाल वो होता है राष्ट्रपति का पाँच साल का, ठीक है। राष्ट्रपति को कम से कम पाँच साल तक शासन कर सकता है भारत का राष्ट्रपति। लेकिन क्या है, अनुच्छेद इकसठ के अनुसार, अनुच्छेद इकसठ के अनुसार इस पाँच वर्ष के कार्यकाल से पूर्व भी उसको क्या कर किया जा सकता है, पद से हटाया जा सकता है। लेकिन इसके अनुसार क्या है, किस स्थिति में उसको हटाया जा सकता है के अनुसार अगर राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति द्वारा संविधान का उल्लंघन संविधान का उल्लंघन अगर जो भारत का राष्ट्रपति है वह भारत के संविधान का उल्लंघन कर किए जाने पर संविधान में दी गई पद्धति के अनुसार उस पर महाभियोग लाकर उसे पद से हटाया जा सकता है। अगर राष्ट्रपति द्वारा क्या किया जाए, संविधान का उल्लंघन किया जाए तो क्या है, संविधान के अनुसार संविधान के अनुसार उस पर महाभियोग लाकर महाभियोग लाकर पद से क्या किया जा सकता है, हटाया जा सकता है। ठीक है, यानी यह जो विधि होती है राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने की, वह विधि क्या कहलाती है, महाभियोग। या फिर एक प्रकार से कह सकते हैं कि राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का जो प्रस्ताव पेश किया जा सकता है उस प्रस्ताव का नाम क्या होता है, महाभियोग प्रस्ताव होता है। कहाँ से लिया गया है ये संविधान के, ये संविधान के अनुच्छेद संख्या इकसठ से लिया गया है। किस स्थिति में अगर राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है उस स्थिति में राष्ट्रपति के खिलाफ क्या लाया जा सकता है, महाभियोग का प्रस्ताव लाया जा सकता है और उसको संविधान के अनुसार हटाया जा सकता है, उसके पद से उसको पद से हटाया जा सकता है। उस पर क्या है, अभियोग लाने का अधिकार भारतीय संसद के प्रत्येक सदन को प्राप्त है। ठीक है, यानी राष्ट्रपति पर अभियोग लाने का अधिकार संसद के दोनों सदनों को है, संसद के दोनों सदनों को है। यानी राज्यसभा या लोकसभा किसी भी सभा के अंदर यानी सदन के अंदर अगर राष्ट्रपति द्वारा संविधान का उल्लंघन किया जाता है या ऐसी स्थिति होती है तो दोनों सदनों में से कोई भी सदन, संसद के दोनों सदनों में से कोई भी सदन क्या कर सकता है, राष्ट्रपति के खिलाफ अभियोग की प्रक्रिया शुरू कर सकता है या अभियोग ला सकता है। ठीक है, लेकिन अभियोग चलाने की अनुमति के लिए अभियोग चलाने वाले सदन की समस्त संख्या के एक बटा चार सदस्यों के हस्ताक्षर होने आवश्यक है। यानी इम्पोर्टेंट क्या रह जाता है कि अगर अभियोग चलाने की अनुमति कब मिलेगी, अभियोग चलाने की अनुमति तभी मिल सकती है जो सदन जो सदन दोनों सदनों में से कोई भी जो सदन है जो अभियोग लाना चाहता है, अभियोग लाना चाहता है उस सदन के उस सदन के एक बटा चार सदस्य सदस्यों के हस्ताक्षर उस पर होने चाहिए, हस्ताक्षर हो। कहने का से यह है कि अभियोग लाने की प्रक्रिया दोनों सदनों में से कोई भी सदन कर सकता है, लेकिन अभियोग की शुरुआत कैसे होगी या अभियोग का प्रस्ताव शुरू कैसे होगा, उस स्थिति में ये होता है कि जो दोनों सदन हैं, चाहे लोकसभा है चाहे राज्यसभा है, उनके सदस्यों की संख्या के एक बटा चार भाग सदस्य अगर उस अभियोग पत्र पर साइन करते हैं, हस्ताक्षर करते हैं, तभी अभियोग की चलाने की क्या है अनुमति मिल सकती है उस सदन को। किसी भी सदन को अभियोग की अनुमति चाहिए तो उस सदन के सदस्यों के एक बटा चार भाग सदस्यों को क्या करना होगा, हस्ताक्षर करना होगा अभियोग चलाने की अनुमति देने के लिए। और फिर हस्ताक्षर होने के बाद क्या होगा, सदन में प्रस्ताव प्राप्त होने के चौदह दिन बाद अभियोग लगाने वाले सदन में उस पर विचार किया जाएगा। ठीक है, यानी सदन में प्रस्ताव प्राप्त होगा, इन्होंने साइन कर दिए तो ये प्रस्ताव वहाँ पेश होगा। जब प्रस्ताव पेश हुआ है उसके चौदह दिन, ठीक है, फोर्टीन डेज चाहिए उसके अंतराल के लिए, दिन के बाद क्या होगा, अभियोग लगाने वाले सदन में उस पर विचार किया जाएगा। चौदह दिन बाद उस सदन में, जिस सदन ने क्या किया है, अभियोग लाया है जो सदन, उस सदन में उस पर अभियोग पर विचार विमर्श होगा। ये नहीं है कि अभियोग ला दिया गया तो हाथों हाथ सीधा राष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता। जब अभियोग लाने के लिए क्या किया गया, एक बटा चार सदस्यों के हस्ताक्षर चाहिए थे, उसी प्रकार से अब चौदह दिनों दिन बाद अभियोग लाने वाले सदन में उस पर विचार किया जाएगा और यदि अभियोग का प्रस्ताव सदन की कुल संख्या के दो बटा तीन सदस्यों द्वारा स्वीकृत हो जाए तो उसके उपरांत द्वितीय सदन में भेज दिया जाएगा। ठीक है, यानी कहने का मतलब क्या हो गया, पहले एक बटा चार सदस्य हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है, उसके बाद चौदह दिन के बाद क्या होगा, विचार विमर्श होगा।
विचार विमर्श होने के बाद उसी सदन में, उस सदन के दो तिहाई दो तिहाई सदस्य अगर पक्ष में मत देते हैं, उसके मानते हैं कि अभियोग आना चाहिए, तो क्या होगा, यह उस सदन से तो अभियोग पास हो जाएगा और आगे वाले सदन में भेज दिया जाएगा। यानी दो ही सदन हैं, अगर लोकसभा उस पर अभियोग लेके आई है राष्ट्रपति पर तो राज्यसभा में भेज दिया जाएगा, और अगर राज्यसभा ने अभियोग लाया है तो लोकसभा में भेज दिया जाएगा। ठीक है, तो यह पद्धति रहेगी यहाँ तक। उसके बाद क्या होगा, पहले सदन से दो तिहाई बहुमत द्वारा पास होने पर पर अभियोग को को दूसरे सदन में भेज दिया जाएगा। ठीक है, जैसा कि मैंने बताया, अगर लोकसभा लाती है तो राज्यसभा में, और अगर राज्यसभा लाती है तो लोकसभा में भेज दिया जाएगा। ठीक है, अब दूसरा सदन क्या करेगा, या तो स्वयं जांच करेगा, या तो स्वयं जांच करेगा कि जो भी अभियोग लाए हैं, पीछे वाले सदन ने जो अभियोग भेजा है उसमें कितनी हद तक सच्चाई है, क्या उस सदन ने क्या है एक पक्षकार करते हुए, पक्षपात करते हुए राष्ट्रपति को हटाने के लिए सोचा है, या वास्तव में राष्ट्रपति ने कोई संविधान का उल्लंघन किया है। तो उस स्थिति में क्या है, या तो दूसरा सदन स्वयं जांच करे और या फिर जांच के लिए समिति बनाता है, जांच के लिए समिति का गठन करे। ठीक है, यानी जिस सदन से प्रस्ताव पास होकर दूसरे सदन में भेजा जाता है, वो दूसरा सदन सदन क्या करता है, वह दूसरा सदन उस अभियोग के बारे में जांच करेगा कि वास्तव में अभियोग आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। ठीक है, और जब ये या तो स्वयं कर लेता है या विशेष समिति जांच के लिए गठन कर देता है। उसके बाद अगर सच में राष्ट्रपति के विरुद्ध लगाए गए आरोप सिद्ध हो जाते हैं, आरोप क्या हो जाते हैं, सिद्ध हो जाते हैं तो क्या होगा, फिर से दोबारा वहाँ कम से कम क्या है, कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से महाभियोग के प्रस्ताव को स्वीकार कर लें तो प्रस्ताव स्वीकृत होने की तिथि से राष्ट्रपति का पद हट जाएगा या राष्ट्रपति अपने पद से हट जाएगा। यानी दूसरे सेकंड सदन में भी क्या हुआ, दो तिहाई बहुमत से ही महाभियोग प्रस्ताव स्वीकृत किया जाए स्वीकृत किया जाए तभी क्या हो सकता है, उस राष्ट्रपति को जिस तारीख से स्वीकृत होगा, जिस तारीख को स्वीकृत कर लिया जाएगा दूसरे सदन में भी महाभियोग के प्रस्ताव को दो तिहाई बहुमत के साथ, उस दिन से क्या हो जाएगा, राष्ट्रपति अपने पद से हट जाएगा। ठीक है, तो क्या है, एक प्रकार से लंबी प्रोसेस है, तो एक बार रिपीट कर देता हूँ मैं इसको कि किस प्रकार से शुरुआत होती है और क्या क्या कार्यविधि रहती है। देखो, महाभियोग प्रस्ताव क्या होता है, राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने का प्रस्ताव जो होता है वह महाभियोग प्रस्ताव होता है। ठीक है, यह प्रस्ताव कौन ला सकता है, संसद के दोनों सदन ला सकते हैं। संसद के दोनों सदन, राज्यसभा या लोकसभा, दोनों क्या है, महाभियोग का प्रस्ताव ला सकते हैं। किस स्थिति में, अनुच्छेद इकसठ के अनुसार महाभियोग का प्रस्ताव किस स्थिति में आ सकता है, अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद इकसठ के अनुसार आ सकता है। कब, जब राष्ट्रपति द्वारा संविधान का उल्लंघन किया जाए, जब राष्ट्रपति संविधान का उल्लंघन करता है उस स्थिति में अनुच्छेद इकसठ के द्वारा महाभियोग का प्रस्ताव लाया जाता है। ला कौन कौन सकते हैं, लोकसभा भी ला सकती है और राज्यसभा भी ला सकती है। ठीक है, अब जिस सदन ने महाभियोग का प्रस्ताव शुरू किया है यानी लागू लाना शुरू किया है, उस सदन के क्या होने चाहिए, एक बटा चार, चाहे वह राज्यसभा हो और चाहे लोकसभा हो। ठीक है, उनके सदस्यों में से कम से कम एक बटा चार सदस्य क्या करें, उस अभियोग के पत्र पर हस्ताक्षर करें कि हाँ भाई ये प्रस्ताव आना चाहिए। ठीक है, तो दोनों सदनों में से कोई भी हो चाहे, दोनों सदनों में से कोई भी ला सकता है, लेकिन सदस्य कितने चाहिए उस महाभियोग के प्रस्ताव पर हस्ताक्षर के लिए, एक बटे चार। ठीक है, एक चौथाई सदस्य अगर हस्ताक्षर करते हैं तो महाभियोग की अनुमति मिल जाती है उस सदन को। ठीक है, जिस सदन में हस्ताक्षर हुए हैं उस सदन को अनुमति मिलने के बाद उस पर क्या किया जाता है, विचार विमर्श किया जाता है। चौदह दिन के बाद, चौदह दिन के बाद उस पर विचार विमर्श किया जाता है। विचार विमर्श के बाद उस पर क्या किया जाता है, मतदान किया जाता है। और मतदान कब मान्य होता है, दो तिहाई बहुमत अगर मिलता है महाभियोग को, महाभियोग के प्रस्ताव को दो तिहाई बहुमत मिलता है अगर उस सदन में, तभी क्या है वह प्रस्ताव स्वीकार किया जाता है, सिर्फ उसी सदन तक, सिर्फ उसी सदन तक। बाद में क्या किया जाएगा, दूसरे सदन में भेजा जाएगा, जहां जांच की जाएगी दूसरे सदन द्वारा या एक विशेष समिति द्वारा। ठीक है, मान लीजिए राज्यसभा ने प्रस्ताव लाया था, ठीक है, जिसमें उसको पूरा बहुमत मिलता है और वह लोकसभा के पास भेजती है, ठीक है, या इसका रिवर्स कर सकते हैं, लोकसभा ने लाया हो तो वह राज्यसभा के पास भेजेगी। ठीक है, यानी जो दूसरा सदन होगा वह क्या करेगा, जांच करेगा। जांच करने के बाद या तो स्वयं या समिति के द्वारा, और जांच करने के बाद वहाँ पर भी क्या होगी, वोटिंग होगी, जिसमें दो तिहाई वोट उस महाभियोग प्रस्ताव को मिलने चाहिए, तभी वह क्या है, स्वीकृत किया जाएगा महाभियोग। और जिस तारीख से वह स्वीकृत कर दिया जाएगा उस तारीख से राष्ट्रपति अपने पद से हट जाएगा। ठीक है, तो राष्ट्रपति को हटाने, पद से हटाने की जो प्रक्रिया है वह महाभियोग प्रस्ताव द्वारा लाई जा सकती है, जो अनुच्छेद इकसठ में जिसका वर्णन मिलता है। ठीक है, तो यह थी महाभियोग की प्रक्रिया या महाभियोग पद्धति। ठीक है, या फिर कह सकते हैं पद से हटाने की पद्धति, पद से हटाने की पद्धति। अभी बात करते हैं राष्ट्रपति की शक्तियों और कार्यों के बारे में। राष्ट्रपति की शक्तियां तथा कार्य। जैसा कि अपने जानते हैं, राष्ट्रपति या फिर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या होता है, भारत का प्रथम नागरिक होता है, फर्स्ट पर्सन ऑफ या first citizen of the country. तो उसके पास क्या है, दो प्रकार की शक्तियों में उसको क्या है, उसके शक्तियाँ बांटी गई है या अधिकार बांटे गए हैं। एक तो है सामान्यकालीन शक्तियाँ, सामान्य कालीन शक्तियाँ तथा अधिकार। ठीक है, और दूसरा भाग रहता है संकटकालीन शक्तियाँ, संकटकालीन शक्तियाँ तथा अधिकार, यानी राष्ट्रपति की जो शक्तियां भारत में राष्ट्रपति को दी जाती है उनको अपने क्या है अच्छे से जानने के लिए, समझने के लिए उसको दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो सामान्यकालीन शक्तियां होती है, नॉर्मल जो शक्तियां होती हैं प्रत्येक वर्ष वह यूज ले सकता है, प्रत्येक दिन उसका उपयोग कर सकता है। और कुछ होती है संकटकालीन शक्तियां या अधिकार, जो सिर्फ संकटकालीन स्थितियों में उसको प्राप्त होते हैं या उनका यूज सिर्फ उन्हीं उसी समय वह कर सकता है। अब बात करते हैं सामान्यकालीन शक्तियां अथवा अधिकारों के बारे में। संकटकालीन शक्तियों के बारे में पढ़ेंगे बाद में। सामान्यकालीन शक्तियां हैं, इनको क्या है यहाँ पांच भागों में अपने बांट के पढ़ेंगे। पहला है कार्यपालिका अथवा प्रशासनिक शक्तियां, इसका ये पार्ट है कार्यपालिका अथवा प्रशासनिक शक्तियां। तो इनके बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। यह शक्तियां क्या है, संविधान के अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। जैसा कि मैंने बताया था, संघ की जो कार्यपालिका है उसकी सारी पावर्स कहाँ है, स्टोर रहेगी या मतलब किसके हाथों में रहेगी, राष्ट्रपति के हाथों में रहेगी। ठीक है, कब कहाँ से मिलता है, अनुच्छेद तिरपन के अनुसार, आर्टिकल तिरपन के अनुसार हमें यह पता चलता है कि सारी पावर जो है कार्यपालिका की वह किसके पास है, राष्ट्रपति के पास है। और वह इसका प्रयोग क्या है संविधान के अनुसार या तो स्वयं करेगा या उसके अधीनस्थ जो व्यक्ति हैं उनके द्वारा किया जाता है, जिसके बारे में हमने पढ़ा था कि प्रधानमंत्री है, मंत्रिमंडल है या महान्यायवादी जो है देश का, वे लोग इसका उपयोग करते हैं कार्य के को प्रोसेस में लाने के लिए या ठीक है वर्क इन प्रोसेस करवाने के लिए। ठीक है, तो इसके लिए क्या है, जो कार्यपालिका की शक्तियां हैं या प्रशासनिक शक्तियां हैं इनको भी कई भागों में बांटा गया है, चार भागों में, जिसमें पहला है महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण अधिकारियों की की नियुक्ति करने का जो अधिकार है या फिर वह पदच्युति नियुक्ति करने या पदच्युति करना करने का जो अधिकार है वह राष्ट्रपति को प्राप्त है। भारत सरकार या राष्ट्रपति भारत संघ के अनेक महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति करता है, जैसे प्रधानमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति। प्रधानमंत्री की सलाह के द्वारा वह मंत्रिमंडल के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कर सकता है। राज्यों के राज्यपाल राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। संविधान में अधिकार उसी को प्राप्त है राज्यपाल की नियुक्ति करने का। या फिर उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों, उच्चतम या उच्चतम कह लीजिए या सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय न्यायालय व उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को पद न्यायाधीशों की नियुक्ति, ठीक है। इसके अलावा भारत के जो महालेखा परीक्षक है, महालेखा परीक्षक या इसके अलावा लो संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य, परीक्षक, संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति या फिर विदेशों में भारतीय राजदूतों की नियुक्ति करने का जो अधिकार है वह राष्ट्रपति को प्राप्त है भारत के, जिसमें इन सभी महत्वपूर्ण पदाधिकारियों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, चाहे वह मंत्री हो या फिर राज्यों के राज्यपाल हों या सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति हो या फिर महालेखा परीक्षक या संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति हो, विदेशों में भारत के राजदूतों की नियुक्ति हो, ये सभी महत्वपूर्ण अधिकारियों या पदाधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार संविधान के अनुसार राष्ट्रपति को मिला है। ठीक है, तो यानी प्रशासनिक जितने भी ये अधिकारी हैं सभी की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इसके बाद है शासन संचालन संबंधी शक्ति। इसी का दूसरा भाग है कार्यपालिका या प्रशासनिक शक्तियों में दूसरा भाग है शासन संचालन संबंधी शक्ति। शासन के संचालन के संबंधी जो शक्ति है इसमें क्या है, विभिन्न प्रकार के नियम बनाए जा सकते हैं। जैसे वह संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुला सकता है, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलवाने या लगवाने, ठीक है, संयुक्त बैठक लगवा सकता है या बुला सकता है। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय के अधिकारियों व कर्मचारियों की नियुक्ति कर सकता है, नियंत्रक व महालेखा परीक्षक की शक्तियों से संबंधित नियमों का निर्माण कर सकता है, या फिर मंत्रिपरिषद के सदस्यों के बीच विभागों का वितरण कर भी उसी के द्वारा किया जाता है। यानी शासन के संचालन संबंधी शक्ति क्या है, जैसे हमने पढ़ा था पिछले में कि वह मंत्रियों की नियुक्ति करता है, तो उसी प्रकार से वह क्या करेगा कि मंत्रियों को अलग अलग विभाग भी वही बांट के देगा। ठीक है, कि कौन से मंत्री का कौन सा विभाग होगा, किस विभाग में उसको कार्यरत रहना होगा। इसके अलावा महालेखा परीक्षक है या संघीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति उसके द्वारा की जाती है, जो प्रशासनिक रूप से क्या है एक महत्वपूर्ण पद है। या फिर न्यायालय के अधिकारियों या न्यायाधीशों या कर्मचारियों की नियुक्ति उसके द्वारा की जाती है, जिनका संचालन और देखरेख भी राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। तो यह रहती है शासन संचालन संबंधी शक्ति, यानी जितने महत्वपूर्ण पदाधिकारियों की वह नियुक्ति करता है उन्हीं पदाधिकारियों के शासन को संचालन करने में वह क्या है, उसकी देखरेख करता है, उसको जानता जांचता है, संभालता है। ठीक है, तो जैसे दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाना या मंत्रियों को अलग अलग विभागों का कार्य बांटना, या फिर जो महालेखा परीक्षक है या फिर जो कर्मचारी है न्याय न्यायालय के या अधिकारी हैं या नियंत्रक है, इन संबंधित नियमों का निर्माण करता है, इनकी शक्ति संबंधी नियमों का निर्माण करता है। यानी जितने भी अधिकारी है प्रशासनिक रूप से उनकी सख्त, उनके पास क्या क्या पावर्स होनी चाहिए, उन नियमों का निर्माण राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो यह शक्ति क्या है, राष्ट्रपति को प्राप्त होती है। उसके बाद है वैदेशिक क्षेत्र में शक्ति। ठीक है, तीसरा भाग है वैदेशिक विदेशिक विदेशिक जो क्षेत्र में शक्ति, वैदेशिक क्षेत्र में शक्ति का तात्पर्य यह है कि जो राजदूत है या दूतावास है, कूटनीतिज्ञ है, उनके बारे में करता है, जिसको डिटेल में अपने नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, इस तीसरी पावर को, कार्यपालिका की प्रशासनिक शक्तियों की तीसरी पावर को। ठीक है, इसको इतना समझ लीजिए कि जो राजदूत वगैरह की नियुक्ति जो उसने की थी, एम्बेसडर्स वगैरह जो उसने बनाए थे, या विदेश में क्या है जो भारतीय कूटनीतिज्ञ हैं उनके व्यवहार, उनकी वार्तालाप वगैरह जो चीज़ें होती हैं, या विदेशों में जितनी संधियाँ होती हैं, उन चीज़ों के बारे में यह शक्ति राष्ट्रपति को प्राप्त है, जिसके बारे में डिटेल में अपने नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप इसके नोट्स बनाइए और याद कीजिए। धन्यवाद।